Friends, welcome to my kitchen. नमक है एक छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च है, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी है, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर है, एक छोटा चम्मच आमचूर है। मसालों को मिक्स करेंगे, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर, जीरा, धनिया पाउडर और आमचूर पाउडर सबको मिक्स करेंगे। तो ये रहा हमारा मसाला तैयार। अब चलते हैं baingan की तरफ। तो मैंने एक बड़ा baingan लिया है, इसको हम सबसे पहले बीच में काटेंगे। बड़ा और मोटा baingan है और baingan के हम पतले पतले स्लाइसेस काटेंगे। पहले इसके हेड को अलग कर लेते हैं, तो हेड को काट लेते हैं baingan के। अब हम इसके पतले पतले स्लाइसेस काटेंगे, ज़्यादा मोटे ना रखें वरना तवे पे पकने में देर लगेगी, बहुत टाइम लगेगा। पतले पतले काटें ताकि ये आसानी से जल्दी गल जाएं और इनके अंदर पल्प भी अच्छा खासा होना चाहिए, ऐसे ना हो कि तवे पे सूख जाएं। हमें इसके अंदर पल्प भी होना चाहिए और ज़्यादा पतले भी ना हो, ज़्यादा मोटे भी ना हो। आधे आधे इंच के आप रखें, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे। तो इतने baingan में से आपके सेवन टू नाइन स्लाइसेस बनेंगे एक बड़े मोटे baingan से। तो अब हम baingan के ऊपर चाकू से ऊपर ऊपर से कट लगाएंगे। baingan के ऊपर, baingan को काटना नहीं है, सिर्फ ऊपर ऊपर कट लगाएंगे ताकि हम जब इसके अंदर मसाला भरें भर सकें और जायका अंदर तक आए। तो सारे bainganों को हम काट लेते हैं इस तरीके से। ऊपर ऊपर से कट्स लगाएं, ऊपर ऊपर से चाकू से चीरा लगाएं, अलग ना करें, काटें नहीं baingan को, उसकी खाल तक छुरी को नहीं लेके जाएं, सिर्फ ऊपर ऊपर काटें ताकि हम इसके अंदर मसाला भर सकें इस तरीके से। अब हम तेल लेंगे, तवे पे तेल लगाएं। मैं दो तवे इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि baingan नाइन स्लाइसेस हैं, तो दो bainganों तवे पे तेल लगाएं, दोनों तवों पे तेल लगा लिया। अब हम baingan के अंदर मसाला भरेंगे जो हमने मिलाया था, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, धनिया पाउडर और आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर ज़रूर डालिएगा, उससे अच्छा जायका आता है। आप चाहें तो इसमें गरम मसाला और जीरा पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने सिंपल ही रखा है, बस ये पांच मसाले इस्तेमाल किए हैं और टेस्ट इसका लाजवाब आता है। तो सारे bainganों के अंदर हम मसाला भरेंगे, कट्स के अंदर मसाला भरें।
ये देखें। तो सारे बैंगनों के अंदर मसाला भर लेते हैं। कट्स के अंदर यूँ खोल खोल के उसके अंदर मसाला भरें और फिर फैला दें मसाले को baingan के ऊपर। थोड़ा थोड़ा खोलेंगे तो कट्स के अंदर मसाला जाएगा। देखें मेरे कट सुपरफिशियल हैं, ये तैयार हैं। अब हम तवे पे ये baingan लगाते जाएंगे और 10 मिनट हम मीडियम फ्लेम पे खुले में पकाएंगे पहले 10 मिनट, फिर 15 मिनट बाद में हम ढक के पकाएंगे। तो टोटल कुकिंग टाइम होगा इसका 25 मिनट्स और पूरे कुकिंग टाइम में हम इसकी फ्लेम मीडियम फ्लेम रखेंगे। आप चाहें तो लो फ्लेम पे भी पका सकते हैं। तो मैंने सारे स्लाइसेस रख दिए। अब अब हम 10 मिनट मीडियम फ्लेम पे इसे पकने देंगे। थोड़ी देर के बाद हम इसके ऊपर तेल डालेंगे। तो 6 से 7 मिनट हुए हैं तो आधा छोटा चम्मच तेल डालें हर एक baingan के ऊपर। आधा छोटा चम्मच तेल डाल दें। इससे ऊपर का मसाला भी अच्छे से पकेगा और हमें ऊपर ऊपर से मसाला कच्चा कच्चा नहीं लगेगा और स्टीम के वजह से और तेल की वजह से मसाले भी पक जाएंगे। तो आधा छोटा चम्मच तेल लगाएं हर एक baingan के ऊपर। तो 10 मिनट हो गए हैं मीडियम फ्लेम पे खुले में पकाते हुए। अब हम 15 मिनट मीडियम फ्लेम पे ढक के पकाएंगे। ध्यान रहे बीच बीच में आप खोल खोल के चेक कर सकते हैं, ऐसे ना हो कि baingan काला हो जाए और सूख जाए। थोड़ा पल्प रहना चाहिए। तो 15 मिनट के बाद ये हमारे baingan तैयार है। मीडियम फ्लेम पे 15 मिनट के बाद ये तैयार है। मैंने बीच बीच में खोल के चेक किया था कि कितना पका है और कितना कच्चा है। तो आप भी इस बात का ध्यान रखें। अब हम इसे रोटी पराठे के साथ खाएं, सबके चावल के साथ खाएं, बड़ा ही मज़ा देता है ये baingan। तो thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button, घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। Thank you for watching.